Question number six है, तो चलिए देखते हैं Question no.6 को। बोल रहा है कि किस वार्षिक ब्याज की दर से, किस वार्षिक ब्याज की दर से रुपए पाँच सौ तीन वर्ष में छः सौ पाँच हो जाएंगे। यानी दोस्तों क्या करना है, समझिए कि किसी से आप पाँच सौ रुपये उधार लिए हैं, ठीक है, तो उसका दर क्या होना चाहिए कि आप क्या तीन वर्ष के बाद उसको आप कितना दोगे, छः सौ पाँच दोगे, ठीक है। तो ये जो आपका छः सौ पाँच है ये क्या है, ये आपका मिश्रधन है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे सबसे पहला आपका दे रखा है मूलधन कितना है आपका पाँच सौ रुपया, ठीक है। ये समय दे रखा है, समय कितना है तीन वर्ष, ठीक है। आगे पूछा क्या है, दर पूछा है, और इसके लिए हमको दे रखा है क्या, ये दे रखा है मिश्रधन, ठीक है। मिश्रधन, मिश्रधन आपका कितना दे रखा है छः सौ पाँच। तो समझिए ये मूलधन कितना था आपका, मूलधन था पाँच सौ, बट ये मिश्रधन हो कितना जा रहा है छः सौ पाँच। तो यहाँ से हमको अगर निकालना है ब्याज, तो ब्याज बराबर क्या हो जाएगा, ब्याज बराबर हो जाएगा आपका मिश्रधन माइनस मूलधन, क्या मूलधन। तो मिश्रधन है कितना छः सौ पाँच, अब मूलधन कितना था पाँच सौ। जब छः सौ पाँच में पाँच सौ घटा देंगे तो ये कितना आ जाएगा, ब्याज आपका आ गया एक सौ पाँच रुपया, ठीक है। अब चलिए फिर से वही हम क्या लगाएंगे, एस आई का फार्मूला लगा देंगे। चलिए लगाते हैं, एस आई बराबर क्या होता है, पी गुना आर गुना टी बटा में सौ, ठीक है। तो फिर से हमको यहाँ से निकालना क्या है, यहाँ से आपको रेट निकालना है। तो चलिए ये वाला आर को, तो बाकी बात सभी को क्या करेंगे, सॉल्व करके सबको इधर ले आते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ क्या हो जाएगा, चलिए यहाँ बनाते हैं, एस आई गुना सौ बटा में क्या आ जाएगा ये पी इंटू टी बराबर आर। चलिए देखिए यहाँ पे जो है इसको यहाँ सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। एस आई कितना है आपका, साधारण ब्याज एक सौ पाँच, ठीक है, गुना सौ बटा में ये पी कितना है, प्रिंसिपल कितना था आपका पाँच सौ रुपया, गुना टी कितना था, टाइम तीन वर्ष, ठीक है, बराबर क्या आर। अब इसको सॉल्व कीजिए यहाँ से, एक जीरो दो जीरो एक जीरो दो जीरो, इसको काटिए, पाँच एकम पाँच, यहाँ से पाँच दूना दस, पाँच एकम पाँच, ये कट गया, तीन एकम तीन, तीन सत्ते इक्कीस, यानी आर आपका कितना आ गया, आर बराबर सात प्रतिशत। यानी जब रेट सात प्रतिशत होगा तो पाँच सौ रुपये पर तीन वर्ष पश्चात हमको सारे मिला करके मिश्रधन कितना देना पड़ेगा, छः सौ पाँच रुपये देना पड़ेगा।